आज कल के बच्चे बहुत क्रियेटिव होते हैं, उन्हें सब कुछ पता होता है, they are very smart. हम ममीज को भी क्रियेटिव होना चाहिए और हमें क्रियेटिव बनाता है किसान. चलिए बनाते हैं क्रीमी राइस विट जैम. पहले हम पैन को गरम करते हैं, इसमें डालेंगे थोड़ा सा घी, घी गरम हो चुका है, अब हम इसमें डालेंगे राइस. इस राइस को मैंने पहले से ही सोक करके रखा था. राइस को थोड़ा सा सौटे करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे दूद. हम इस राइस को पकाएंगे जब तक कि ये सॉफ्ट ना हो जाए हमारा राइस पक चुका है and it's the right time to add some sugar ध्यान रखे की शुगर आप राइस पकने के बाद डाले नहीं तो ये राइस थोड़ा सा अनकुक्ट रहेगा और आज हम बच्चों का दिल जीतेंगे इस यमी डेजर्ट से राइस हमारा पक चुका है and it's the right time to add my twist कि साथ मिक्स रूब जैम इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे देखें हमारे क्रीमी राइस में कितना प्यारा पिंक कलर आया है अब ये बन चुका है and it's time to pack our tiffin हम इसे गानिश करेंगे थोड़े से ड्राइफ रूट्स के साथ ये रही एक प्यारी सी डिश हमारे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए किसान क्रीमी राइस विज जैम I'm sure the kids are going to love it अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो नीचे दिये गए सब्सक्राइब बटन को हिट करें एसी और कई इंट्रेस्टिंग किसान टिफिन रेसिपीस के लिए आप मुझे नीचे दिये गए फेस्बुक और यूच्यूब एड्रेस पर फॉलो कर सकते हैं नाव नो मो बहाना किसान बनाए यमी टिफिन का खाना